दोस्तो मैं शिर उसे में आज बनने वाली है एक साउथ उनियन रेसिपी जिसे हम यूपे स्टाइल में बनाएंगे और उसमें थोलो सा वैरियेशन करेंगे जिससे उसका टेस्ट और भी अच्छा हो जाएगा तो मुझे उबीदे आप लोगों को रेसिपी बहुत पसंद करते हैं और आप देख सकते हैं कि जो रेसिपी बनकर तैयार हुई है वो देखने में बहुत ही शांदार है इसके साथ ही इसका टेस्ट बहुत अच्छा है लाफ्टोवर डाल के साथ बनेंगे इसलिए सब को पसंद आएगी तो चलिए बहुत ही फटावर्ट से वीडियो स सब्सक्राइब और साथी बैल आइकल को प्रेस करना तो बिल्कुल भी न भूले बच्ची हुई दाल से बहुत ही मज़ेदार रेसिपी बनाने के लिए फ्रांट्स मैंने लिए रात की बच्ची हुई एक बाल भरकर अरहर की दाल की जुरुत बाद में पढ़ेगी तो इसक लिए प्रेस्ट के लिए रगदें और इस रेसिपी के लिए आपको ट्वाटार की ही ज़रुत हो गी और यह मैंने रख राल गिह इन्हे चॉपर के अंदर इसके लिए आप चाहें तो ट्माटा को चाहिए बाहर के बार्री कट कर सकते हैं बस आप इसे मिक्सी में ना चान लिया है और इंब्री के पानी को और टमाटर को दस मिट के लिए एक साइट से कर देते हैं और यह मैंने लिया एक मिक्सी का बाउल जिसमें डाल देंगे एक छोटे साइज का प्याज पांचे लैसुन की कलिया प्याज लैसुन नहीं काते हैं तो इसकिप कर दिजे पांचे करी पते ले लिया है दस बारे काली इर्थ मिल्चे और आधा थी स्पून मैंने लिया है जीरा और ये थोड़ा से पानी डालकर हम इसका एक पेस्ट तयार क बनाना स्टार्ट करते हैं थोड़ी से प्रप्रेशन दी वह हो चुकी है तो ये बने की भी बहुत ही कम तेल में उसके लिए सिर्फ आपको एक टी स्पून जितना आए उसमें डाल दीजिए हाफ टी स्पून जितना राई और उसके साथी थोड़ी सी हींग एक पिंच जिन मसाले को अलगा साथी की तो जाल तक बूंड़े का टीक हाई फट आपक दो मिनिट लागें ऑर ये देखे दो मिनिट में मसाला बूं गया और हम ने डाल दिया ओई और टमाटर का पालब जो बना कर तायार किया था और इसके साथ कुछ बेसिक से मसाले डाल लेंगे तो पि यहसे फरे डाल पा국समी पॉबर लीट सब्सक्राइए टेस्पूं Dr. भूटी दूम्ट के लिए A swoimmin one bowl कौछे के लोगा आफ टेंट सेपों! तीन-चार मिट बाद आप देखेंगे मसाला बड़ी असा भून चुका है और जो ऐल डाला था वो सैपरेट उसे हैगा और डेडि हमने इसमें बहुत ही कम ऐल का यूज किया है क्योंकि इसे आप कम ऐल के साथ बना सकते हैं तो आप वो जो डाल रखी थी ना हमने अरहर की अब आप देख सकते हैं परफेक्ट मारी रसम तैयार हो गए है रसम जो होती है काफी पतली बनाई जाती है थुड़ा साहरा धनिया डाल दिया और आप पर इसे पकाने की तो उससे पहले डाला टेस के हिसाब से नमक अच्छे से एक बार मिक्स किया और इसे हम करीब 10-12 मिन बढ़िया खोश्बू आरी है तो यह डाल थोड़ा साहरा धनिया हम रसम बनाएंगे डबल तलका लेकिन अभी दूसरा तलका नहीं लगाएंगे आप चाहें तो रसम को रोटी पराटे के साथ सेर्फ कर सकते हैं आप चाहें चावलों के साथ से लेकिन आज में इसके साथ वड़ा बनाने के लिए मैंने नौर्मल जो सफिर वाली उड़त की दाल होती है उसे तीन से चार घंटे के लिए भिगो दिया है और दाल फूल कर जस्ट डबल हो गई दो तीन पानी से अच्छी से वाश किया और इसमें अब जितना भी एक्स्रा पानी है इसे हम हटा पीखने के लिए तीन से चार टीबल स्पून पानी की जरुए और देखिस करता है इसके दाल ना तो आपको बहुत रवीली पीशनी है यानि की दाने दाल पीशनी है और ना बहुत ही ज्यादा बारीक करनी है अब डाल में हम डाल देते हैं 1 पिंग जीरा और यह मैंने डाल दी इसमें एक पिंग जितनी हिंग हिंग से इसमें टेस्ट भी अच्छा आएगा और पेट के लिए भी काफी अच्छी हो जाएगी और खूब सारा बारी खटा हुआ हरा धनिया अच्छे से मिक्स किया और अब दीदरे चमच का इस्तिमाल कर सकते हैं और आप चाहें तूधे हासे चामे पहले से फैट लिए पहले मैंने से चमच से छीए और इसके बाद मैंने उसके बढ़ियर से बैटा और यह देखिए दाल जो टेक्सिर है एकड़ा हो गया है दाल का फी हलकी हो चुकिया और कलर भी और गरम और में एक अर्फ चैर में मेतंबर्ल धाने के यह तरई आहरे नहीं नहीं तो सब्सुल लेट नांज इसलिए कि चुनल इसाँ झनल जाताया कर्क थयार? काफी हलके हैं बहुत ही सॉफ्ट और फूले फूले वड़े बनकर तैयार होगे और इसमें आपको बेकिंग पाउडर सोड़ा ऐसा कुछ भी नहीं डालना है और यह देखिए वड़े तैयार हो गए तुर ने डिश आउट के लिया और इदर जो हमारी रसम थी यह भी स्पून जितनी सफेद और आप चाहें तो जब हमने पहले तलका लगाया था तब यह डाल सकते हैं लेकिन जब तुड़ी सी गल जाती है इस तरही किसे डालेंगे तो एक बढ़िया क्रण्च आएगा तीज ज्यादा अच्छा करेगी और हाफ्टी स्पून से भी थूड़ अब इसके डालते हैं आप देखिए जो रसम का कलर ताला एक दम चेंज हो गया है एक दम जबर्दस रसम तैयार है तो अब यह देखिए बची हुई दाल के साथ हमारी कितने इंट्रस्टिंगे रसिपी तैयार हो गई है जिसे आप चाहें तो ब्लैक फास्ट में बनाएं बहुत ही मज़ेदार लगती है बहुत ही तेस्टी होती है तो मुझे उमीद है दोस्तों आप लोगों को रेसिपी अच्छी लगी होगी तो मैं आपको वड़ो का टेक्स्टर दिखाती हूं कितने सॉफ्ट और एक दम जालीदार मारे वड़े बनकर तैयार हुआ है एक दम पूल ही फूले पूले हैं इतने हलके बने मैं उन्पगे गार्म को अप रसम के साथ सर्व किजिया के बहुत ही लगते है तो मुझे उमीद है दोस्तों आपलोगों को ममेंट जरू करें कर दो दो आयुरोग कि भाली कर दो आयुक्त कर दो आयुरोग कर दो कि अभून कर दो कर दो दो